और देखिए सही में रवि देखो इधर दिखा रहा है भारती, उधर दो कुआं था एक पास में, देखिए यहाँ पे भी कुआं है, मतलब जगह जगह पे कुआं है।
आवाज कर रहा है, भागो! भागो! रवि तो एकदम अंदर तक जाके explore कर सकता है। गूंजा,
आगे जाने का मन कर रहा है पर डर भी बहुत लग रहा है क्योंकि बहुत जंगली इलाका है, पता नहीं लोग भी नहीं आते तो थोड़ा सा डर लग रहा है कि जाना सेफ होगा कि नहीं। और यहाँ पे कोई बोर्ड वोर्ड नहीं लगा है कि
किसको डर लग रहा है? किसको? उधर देखिए तो, कोई डरने वाले को तो डर ही नहीं लग रहा है, आपको डर लग रहा है।
हमको सच में बहुत डर लग रहा है, हम बहुत सोच सोच कर कदम रख रहे हैं,
ये देखकर आपको क्या लग रहा है, क्या होता होगा यहाँ पे? मतलब क्या होगा, रूम ही होगा है ना?
समझ नहीं आ रहा है हमको तो। ये तो हमको ऐसा लग रहा है कि जैसे वॉशरूम हो, पर इधर से ना वो दूसरे बिल्डिंग में जाने का रास्ता गेट बना हुआ है, वो देखते हैं क्या है।
हाँ, अटैच्ड है।
हाँ
हाँ, दोनों रूम अटैच्ड है क्या?
ये देखो उस तरफ से हम लोग इधर बाहर आ गए हैं, देखिए
हाँ।
ये देखिए ये हम लोग बाहर आ गए हैं।
और ये जो है ना, पहले ना कहा करता, पहले के जमाने में क्या होता था कि रानियों का महल ना अलग होता था, है ना?
हाँ हाँ
क्योंकि ये इधर राज दरबार लगते थे, राजा लोग अपना अलग रहते थे, तो वो शायद अलग से जो है ना, वो शायद रानी का ही महल होगा।
हाँ देखिए उधर एक बिल्डिंग है, ये एक बिल्डिंग है, और हम आपको उधर भी हम लोग दिखाएं। अब हम लोग उस तरफ चलते हैं, उधर भी है बहुत सारा।
ऐसा लग रहा है ना कि हम लोग किसी फिल्म की शूटिंग में ना आए, नहीं ना?
पता है अगर ये सब अच्छा रहता है। फिर देखिए यहाँ पे भी है, और फिर देखिए ये एक गेट है जो दूसरे मतलब बिल्डिंग में या बाहर की ओर जा रहा है। देखिए
चलिए आप लोग को दिखाते हैं।
ये देखिए यहाँ से इस हॉल से हम लोग दूसरे हॉल में आ गए हैं। ये देखिए
ये लग रहा है दूसरा रूम है। हाँ,
रूम नहीं, ये दूसरा हॉल टाइप है। और यहाँ पे भी देखिए बहुत सारा रूम्स है। और देखिए सही में रवि देखो इधर दिखा रहा है भारती, उधर दो कुआं था एक पास में, देखिए यहाँ पे भी कुआं है, मतलब जगह जगह पे कुआं है।
वहां पे कुआं है। अभी तक ना हम लोग को टोटल 3-4 कुएं तो मिल ही गए है ना दी?
हाँ और अभी हम लोग यहाँ से जो मेन था, अब हम लोग इस तरफ जाएंगे, इस तरफ गए नहीं हम लोग।
हाँ चलो अब।
इधर बाहर, इधर से जो बाहर का रास्ता था और दूसरा वाला छोटा सा बिल्डिंग है वो दिखाए, इधर से जाने का रास्ता था, और इधर भी दिखा दिया।
हाँ
अब हम लोग इसमें जाएंगे, और इधर से तो हम लोग एंटर ही किए थे। और यहाँ पे भी देखिए एक वॉशरूम टाइप कुछ बना हुआ है।
हाँ
हमको लगता है ना ये कुआं है, तो कुआं से लोग पानी लेते होंगे, तो लेडीज लोग यहाँ पे नहाती होगी।
हाँ, ये स्नान घर जो पहले बोला जाता था ना स्नान घर, तो यही स्नान घर हुआ करता है।
ये नहाने का होगा, हाँ स्नान घर, और वो उधर बाथरूम होगा, वो वॉशरूम होगा।
हाँ, इसलिए आप लोग देख ही सकते हो, बिल्कुल एकदम कुएं के जस्ट बगल में ही है, है ना? चलो अब रवि इस साइड जाएंगे आप।
और अब हम लोग इसके अंदर, इसके उस साइड जाना है, पर डर लग रहा है क्योंकि अंदर बहुत पत्थर है और कीड़े मकोड़े हैं।
ना ना तुम भी कुछ बोलो, तभी से हम लोग बोल रहे हैं।
इधर से नहीं, हम लोग इधर से जाएंगे।
चलो नैना को घूमने मजा आ रहा है कि नहीं बाबू?
हाँ
मजा आ रहा है ना।
रवि देख के ठीक से आराम से चलो,
रवि तो एकदम उसको क्या बोलता है दी, जो एकदम किसी से डरता नहीं है, निडर।
निडर निडर हो
लेकिन यही रात का समय होता तब सारा निडर निकल जाता ना।
तब तो उसके साथ प्रैंक हो जाता। तो बहुत गंदगी है यहाँ पे और बहुत पेड़ पौधे भी है। तो कुछ इस तरह का सीन है। देखिए यहाँ पे ये लंबा सा कॉरिडोर है और उसके बाद यहाँ पे भी अब अलग अलग रूम है बना हुआ। ये कॉरिडोर है और इधर रूम्स है और इधर पूरा एरिया हॉल टाइप था। और यहाँ पे बस अब कुछ नहीं, ये एंड हो गया। इधर देखो ये विंडो, आप इमेजिन देखिए कितना ज़्यादा बड़ा बड़ा विंडो हुआ करता था महलों में। देखिए कितना बड़ा बड़ा है।
हाँ
तो बस यहीं पे एंड हो रहा है क्योंकि इस तरफ दिखा दिया और इस तरफ से हम लोग आए थे, उस तरफ पीछे भी दिखाए और उस तरफ भी दिखाए।
अब तो ये एंड हो गया ना, ज्यादा बड़ा नहीं था लेकिन।
अब वो जो छोटा सा बिल्डिंग एक है छोटा सा, उसमें लेकर चलते हैं।
हाँ चलिए, आप लोग को शायद वो रानी जी का महल हुआ करता था वो दिखाते हैं।
हाँ
टकलू भैया तुम सांप के दर्शन नहीं करवाया बाबू, है ना दी? बोला है कि तुम्हें तो बोला ना कि बड़ा बड़ा सांप है।
हमको भी महादेव हमारी रक्षा करें।
टकलू भैया आराम से। क्या वैसे भी
टाइगर से, रवि को टाइगर से डर लगता है।
रवि को किससे डर लगता है?
टाइगर।
टाइगर से। तो देखो पक्का वहाँ पे ना टाइगर ही हुआ होगा। और यहाँ पे देखो कितना प्यारी सी गैया है ना यार। है तो ये हमारे गांव का ही एक कोना, लेकिन अभी देख ही सकती हो कितना सुनसान है ना, मतलब इधर कोई ना आया ही नहीं करता। आज भी आई है ना तो हमने सोचा कि चलो explore करते हैं। क्या हुआ?
इधर पीछे का गेट है, इधर विंडो है, मतलब पीछे।
यहाँ पे भी शायद गेट हुआ करता था लेकिन बंद हो गया है।
गाइस इधर कुछ नहीं है, बस दो दूर से दिख रहा है वही है, बस एक डोर है, ये दो एक डोर है और पीछे सब विंडो है सिर्फ, और वही खंडर होगा।
हाँ रवि इधर आओ, दी इसके साथ चलिए ना प्रैंक करते हैं।
भागे।
रवि चलो चलो ना अंदर जाके देखते हैं क्या है, है ना। रवि को ना किसी से डर ही नहीं लगता है, है ना रवि? किसी से डर नहीं लगता है। रवि तो एकदम अंदर तक जाके explore कर सकता है। कौन आवाज किया?
नहीं
कौन आवाज किया रवि? किसी का तो बहुत तेज आवाज आया।
पता नहीं।
किसी का तो बहुत तेज आवाज आया।
गूंजा।
भागो रवि, भागो भागो, आवाज आ रहा है रवि? नहीं आवाज आ रहा है ना दी, सुने
कोई तो था रवि अंदर।
कोई तो था।
सबसे ज्यादा ये क्या बोल रहा था कि डर नहीं लगता, सबसे पहले यही भागा।
<laughs> जाओ जाओ जाके दिखाओ, जाओ, आवाज आया लेकिन रवि
अब जाके दिखाओ हमको, जाओ अंदर जाओ। अब क्या हुआ?
नैना चिल्लाइए,
जाओ।
नैना चिल्लाइए, हम
नहीं चिल्लाई है, वो
इतना सुनो,
जाते हैं।
चिल्लाती तो वो भागती क्या?
वो नैना का आवाज हो सकता है? हाँ बिल्कुल भी नहीं। तो तुम भागा क्यों जब नैना का था तो?
क्यों भागा तुम बताओ तो?
तुम लोग भाग रहे हैं।
हम लोग को तो डर लग गया।
हम लोग तो खड़े थे, सबसे पहले तो तुम भागने लगा, हम पकड़े हुए थे, भागने लगा एकदम।
<laughs>
नहीं,
तुम्हारा हिम्मत है, जाके देखो, जाके दिखाओ। आवाज आया था ना, बोल रहे हैं मजाक कर रहे हैं क्या? तुमको सब चीज में क्यों मजाक लग रहा है अभी? जाओ, आवाज आया इतना जोर से, तुम सुना भी नहीं अभी।
100 रुपये तो सब दे।
हाँ लो, हम 50 रुपया देते हैं, मेरे पास 50 रुपया,
नहीं
लो 100 हम देते हैं, हाँ 100 देते हैं, 100 है मेरे पास।
100 रुपया चाहिए। रवि को challenge मिलता है, 100 रुपया अगर दिया जाएगा तो वहां जाएगा।
लो जाओ
जाओ जाओ
और नहीं जाएंगे,
लो 100 रुपया नहीं, 250 दे रहे हैं, 250 रुपया दे रहे हैं। लो
लो, तुम्हें बोला ना।
गाइस, सिर्फ रवि दिखाता है हिम्मत है पर है नहीं।
डरपोक है डरपोक, एक ना कोई चिल्लाया था तो अभी जाओ, अभी जाओ, अभी भी जाओ, अभी भी जाके दिखाओ।
अब अभी भी जाके दिखाओ। अब
नहीं अभी जाके दिखाने दीजिए, अंदर तक छू के आएगा तब ना मानेंगे। अंदर तक छू के आना है, अंदर तक छू के आना है रवि, challenge है, एकदम अंदर तक जाना है। हमको तो यार चारों साइड का ना नजारा देखकर ही डर लग रहा है। मतलब आप ही लोग देखो ना चारों साइड कैसे एकदम सुनसान एरिया है। हाँ नहीं चिल्लाएगा, तुम जाओ ना, तुमको डर नहीं लग रहा है तो कौन चिल्लाएगा, क्या करेगा, तुमको क्यों उसे मतलब है। लगता है ना कि रिमझिम भी ना रवि के ऊपर कुछ प्रैंक करने वाली है। वहाँ अंदर जाने बोले, क्या छू के आ गया? अंदर जाने बोले ना, जाओ, तुमको भी 100 रुपया मिल जाएगा, जाओ। मतलब डिक्लेयर यही हो गया। अरे
हम कहाँ चिल्लाए, पागल है,
वो ये चिल्लाएंगे रे, तुमको मजाक लग रहा है रवि?
हम कहाँ चिल्ला रहे? मेरा मुंह देखो, मुंह हिल रहा है मेरा मुंह देखो।
हाँ,
अच्छा देखना आवाज, तुम देखना दीदी का ही मुंह देखते रहना, ठीक है ना?
हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं।
दीदी तो कुछ नहीं कर रही है, कर रही है बताओ।
चिड़िया के बाद
हाँ दी सच में आवाज आ रहा है दी?
हाँ वही तो।
अरे कौन आवाज कर रहा है?
अरे कौन कर,
भागो भागो,
अरे इधर यहाँ भाग रहे, घर तो उधर है।
उधर उधर भागो, उधर भागो,
रवि नहीं, उधर मत भागो, उधर मत भागो दी, उधर से ही आ रहा है, आवाज आ रहा है रवि।
उधर से भी आवाज आ रही है, इधर से भी। किधर जाए हम लोग अब?
किधर से जाए बताओ तो, बताओ। देखो तुम आवाज कर रहा है तभी बोलेगा, बोलेगा कि नहीं दिया? अपने मुंह से बोल रहा है। ये देखो कौन आवाज कर रहा है, देखो क्यों नहीं हो रहा है?
देखो तुम्हारा ऐसा क्यों नहीं हो रहा, फिर बोलो। प्रैंक खत्म करते हैं गाइस, पर हिम्मत है नहीं, रवि डरपोक है, साबित हो गया है
डरपोक है रवि, डरपोक है, डिक्लेयर हो गया। और रवि पर अच्छा खासा क्या हो गया दी, प्रैंक।
प्रैंक।
कैसा लगा रवि प्रैंक बताओ, मजा किया?
मजे किया।
और यहाँ पे देखिए आप लोग को ना दो एक यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो, एक नहीं बल्कि दो दो पोखर है, तालाब है, जो भी बोलो, एक वहाँ और एक इस साइड में।
हाँ,
और यहीं पे ना हमारे यहाँ जो छठ पूजा होता है ना, इसी वाले पोखर तालाब में होता है। और इस साइड में भी देख ही सकते हो, इस साइड में तो पानी ज्यादा ही है, है ना। और यहाँ पे देखो
और इधर बहुत सारी गायें चर रही है।
इसमें मछली पकड़ता है।
यहाँ का एरिया ना देख के ना हमको बहुत अच्छा लग रहा है, हम क्या भी बताएं आप लोगों को।
दो टावर
ये देखो यहाँ पे बना दिया गया है, बस सोलर लगा दिया अच्छा खासा, बस एक टंकी भी नहीं बिठाने का था, टंकी बिठा देता तो कम से कम काम भी पूरा हो जाता है ना।
हाँ, जिसके पास जैसे देखिए वहाँ पे अभी हम आपको दिखाए थे, वहाँ राजा का जो मूर्ति था वहाँ से दो लेडीज पानी लेकर आ रही थी माथे पे मटका। आज भी सोचिए मटका भर के इतना दूर लेके जाना पड़ रहा है। वहाँ पे देखिए कुआं है, लोग एक दूसरे का मदद कर रही है, औरतें पानी भर भर कर अपने घरों में ले जा रही है। सोचिए किस ज़माने में हम लोग जी रहे हैं अभी भी यहाँ के लोग।
हाँ?
तो यही प्रॉब्लम है। ये टंकी तो अगर टंकी रहता, नल रहता लोगों के घर घर में भी, पर बहुत सारे गांव में देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे वो नहीं है। देखिए औरतें अभी भी पानी भर रही है, सर पे ले जा रही है घर को।
चलो मंदिर है, चलो मंदिर।
रवि पर प्रैंक हो गया, कैसा लगा दी रवि पर प्रैंक करके बताइए?
बहुत मज़ा आया। ये सच में डर गया था, मतलब जैसे ही आवाज़ सुना ना एकदम ऐसे मेरा हाथ पकड़ के ऐसे भागने की ओर ऐसे बाहर निकल रहा था, पर हम इसको रोक के रखे थे। जैसे ही हम हाथ छोड़े फट से भागा।
<laughs> मजा आया कि नहीं रवि?
और डरा था पर।
और आप लोगों को हमने अच्छे से चारों साइड का ये छोटू सा प्यारा सा टूर भी दे दिया। तो ये है यार हमारे गांव की, आप लोग कह सकते हो आन बान शान हो सकता था अगर इसको अच्छे से मेंटेन रखा जाता, अगर फैसिलिटीज अच्छी होती ना तो आज ये हमारे गांव की, हाँ आज हमारे गांव में गांदो में कहा जाता कि गांदो में ना एक बहुत ही प्यारा सा टूरिस्ट प्लेस है।
हाँ, तो बाहर से लोग आते हैं घूमने के लिए।
आप लोगों को ना ये भी पढ़ने को देखो, क्योंकि हम लोग बुक्स में भी पढ़ते हैं हिस्ट्री में कि राजा रानी का महल कैसे हुआ करता था, उनका lifestyle क्या था,
और गाइस ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो आज के टाइम पे जो घर बनता है, जो ईटा होता है और जिन चीज़ों को यूज़ करके बनाया जाता है, पहले के टाइम में वो सब यूज़ नहीं, तो पहले का जो बिल्डिंग्स होता है बहुत स्ट्रॉन्ग होता था।
बहुत स्ट्रांग होता था।
आज के टाइम पे देखिए ना हर चीज़ गिरता रहता है। बिहार में कुछ मतलब कुछ ही दिनों में बहुत सारे पुल गिर गए, झारखंड में भी ऐसे, देवघर में भी एक बिल्डिंग गिरा, तो ऐसे बहुत कम टाइम। तो इससे जो बनाने वाले होते हैं, जो इंजीनियर्स होते हैं, उनको ये सीखने में मिलेगा कि पहले के लोग कैसे बनाते थे, कितना टिकाऊ होता था। ये सब बिल्डिंग का देखिए आप क्या अलग अलग रॉक यूज़ किया गया है, मतलब अलग अलग चीज़ों से बनाया गया, आपको देख के ही समझ आएगा। नॉर्मल ईटा जो हम लोग का घर में बनने में यूज़ होता है वैसा दिख भी नहीं रहा है, तो वही सब चीज़ है।
हाँ, पहले के जमाने में ना भले ही फैसिलिटीज नहीं होती थी, बट काम जो होता था ना 100 टिका होता था।
टिकाऊ और स्ट्रांग होता था।
हाँ, तो रवि दिखा दिया ना रिमझिम दी को हमारा छोटू सा प्यारा सा ये गांव का राजा रानी का महल।
करते हैं
उमर का डरपोक है।
तो फाइनली हम लोग डिक्लेयर करते हैं, वो आवाज़ हम निकाले थे और रवि डर गया, मतलब रवि डरपोक है और रवि पे अच्छा खासा प्रैंक हुआ है।
हाँ, रवि पर प्रैंक हो गया ये।
रवि का फेस दिखाइए कितना।
हाँ, प्रैंक हो गया, देख ही सकते हो, बुद्धू बन गया, बुद्धू।